सो गाइस, जैसा कि आप सबको मालूम है कि OnePlus back to back अपने नए स्मार्टफोन्स को मार्केट के अंदर लॉन्च कर रही है। अभी पिछले महीने ही OnePlus ने अपने OnePlus 11 और OnePlus 11R smartphone को मार्केट के अंदर लॉन्च किया था और अब एक नया स्मार्टफोन जल्दी मार्केट के अंदर लाने की तैयारी कर रही है। जी हाँ दोस्तों, ये स्मार्टफोन होने वाला है OnePlus Nord CE 3 Lite 5G smartphone, जो कि OnePlus Nord CE 2 Lite smartphone का सक्सेसर होने वाला है। स्मार्टफोन के दोस्तों सभी स्पेक्स और डिजाइन वगैरह निकलकर सामने आ चुके हैं। इसके साथ दोस्तों स्मार्टफोन की लॉन्च डेट भी रिवील कर दी गई है और ये स्मार्टफोन 4 अप्रैल को मार्केट के अंदर लॉन्च किया जाएगा। सो आज के इस वीडियो में गाइस हम बात करने वाले हैं स्मार्टफोन के सभी स्पेक्स के बारे में, इसकी डिजाइन के बारे में। इसके साथ ही गाइस हम बात करेंगे कि ये स्मार्टफोन आपको इंडिया में किस प्राइस पर देखने को मिलेगा। तो स्वागत आप सबका tech roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहें। सो दोस्तों, जैसा कि आप सबको मालूम है कि आईफोन्स के बाद OnePlus के स्मार्टफोन्स ही हैं जिन्हें कस्टमर्स काफी ज्यादा पसंद करते हैं और जो कस्टमर्स OnePlus के महंगे स्मार्टफोन्स को अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए OnePlus की नॉर्ड सीरीज है, जिसके अंदर काफी कमाल के स्मार्टफोन्स को काफी बढ़िया स्पेक्स के साथ में लॉन्च किया जाता है। अब इसी सीरीज के अंदर OnePlus की तरफ से जल्दी एक नया स्मार्टफोन मार्केट के अंदर आने वाला है, जिसका नाम रहेगा OnePlus Nord CE 3 Lite smartphone। तो फटाफट से बात करते हैं स्मार्टफोन के सभी स्पेक्स के बारे में और देखते हैं इसकी कैसा स्मार्टफोन ये आप सबके लिए रहेगा। अगर फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम बात करते हैं स्मार्टफोन की डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि इस फोन की जो डिजाइन है वो निकलकर सामने आ चुकी है, जिसके बैक साइड में आपको पॉलीकार्बोनेट की बॉडी दी गई है, ट्रिपल कैमरा सेटअप यहाँ पर आपको मिलता है। इसके साथ ही इस फ्रंट साइड में एक बड़ी डिस्प्ले पंच होल के कटआउट के साथ में यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो ओवरऑल दोस्तों स्मार्टफोन की डिजाइन काफी बढ़िया है और काफी कमाल की हैंड फीलिंग यहाँ पर आपको मिलेगी। अगर डिजाइन के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 6.7 इंचेस की एक LCD IPS display देखने को मिलती है, जो कि फुल एचडी प्लस रेजुलेशन के साथ में आएगी। साथ ही 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको दिया जाएगा। तो ब्राइटनेस और कलर्स वगैरह दोस्तों डिस्प्ले में काफी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएंगे और अगर आपको वीडियोज देखना पसंद है तो डेफिनेटली काफी कमाल का व्यू एक्सपीरियंस आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर डिस्प्ले के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 695 चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि एक 5G chipset है। तो काफी कमाल की आप यहाँ पर गेमिंग कर सकेंगे। इसके साथ ही दोस्तों कोई भी टास्क को इजीली आप यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपको एट जीबी तक की रैम देखने को मिलेगी, जो कि वन ट्वेंटी एट जीबी तक की स्टोरेज के साथ में आएगी। अगर नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर कैमरा सेटअप के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको रियर साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसका मेन सेंसर रहेगा 108 मेगापिक्सल का, साथ ही 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और अगर वही बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरे के बारे में, तो फ्रंट साइड में दोस्तों एक पंच होल का कटआउट दिया गया है, जिसके अंदर 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा आपको देखने को मिलेगा, जिससे काफी कमाल की सेल्फीज और वीडियो कॉलिंग वगैरह दोस्तों आप कर सकते हैं। तो ओवरऑल दोस्तों स्मार्टफोन का कैमरा काफी डिसेंट दिया गया है और काफी कमाल की फोटोज और वीडियोज वगैरह दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं। अगर कैमरास के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि 67 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आएगी। तो बैटरी दोस्तों काफी बड़ी है तो बैटरी बैकअप भी यहाँ पर आपको काफी बढ़िया देखने को मिलेगा। साथ ही 67 वाट की फास्ट चार्जिंग है तो काफी जल्दी स्मार्टफोन को चार्ज भी यहाँ पर आप कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस अगर हम बात करते हैं स्मार्टफोन के कुछ और फीचर्स के बारे में तो फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट साइड में देखने को मिलेगा, साथ ही टाइप सी का सपोर्ट भी गाइस यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर वर्क करेगा तो काफी कमाल की स्पीड यहाँ पर आपको 5G कनेक्टिविटी के साथ में देखने को मिलेगी। अब अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन की प्राइसिंग के बारे में तो फोन की प्राइसिंग होने वाली है अप्रॉक्स 26,000 के आसपास। इसके साथ ही दोस्तों ये स्मार्टफोन 4 अप्रैल को मार्केट के अंदर लॉन्च किया जाएगा। सो गाइस इतनी सारी information OnePlus Nord CE 3 Lite 5G smartphone के बारे में। आप तक आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे? अगर आपका कोई और भी कमेंट होगा तो आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए good bye, have a nice day.